हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। दोस्तों आज के वीडियो में बात करने वाले 30 महत्वपूर्ण क्वेश्चनों की। इसमें से जो सबसे ज़्यादा प्रश्न देखने को मिलेंगे वो मिलेंगे उत्तराखंड के, लगभग लगभग सत्रह से अठारह प्रश्न रहेंगे। हिंदी के पाँच से छः प्रश्न हैं और बाकी जो बचे प्रश्न वो बच्चे हैं जीके के। तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तीस में से आपका स्कोर कितना रहा ये भी आप बताइएगा कमेंट बॉक्स में। और इसके बाद बात करेंगे जो कल का प्रश्न था उसकी। सबसे पहले जो आज आपका प्रश्न है वो है, ये करंट अफेयर का क्वेश्चन है और उत्तराखंड से संबंधित है। तो आपको बताना है कि उत्तराखंड की किस जिला पंचायत को, ध्यान से सुनिए, उत्तराखंड की किस जिला पंचायत को पंडित दीनदयाल उपाध्याय पंचायत सशक्तिकरण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ये एक हमारे राज्य की ए, कोई पंचायत है, तो किसे सम्मानित किया गया है ये आपको बताना है, किसे पुरस्कृत किया गया। एक बार फिर प्रश्न फिर से, क्योंकि लंबा प्रश्न है, उत्तराखंड की किस जिला पंचायत को पंडित दीनदयाल उपाध्याय पंचायत सशक्तिकरण पुरस्कार से पुरस्कृत किया गया है, ये आपको बताना है। तो ये है आज का क्वेश्चन। अब बात करते हैं जो कल का प्रश्न था उसकी। कल का जो प्रश्न था, कुमाऊं मंडल के कितने जनपद गढ़वाल मंडल की सीमा को स्पर्श करते हैं? कुमाऊं मंडल के कितने जनपद गढ़वाल की सीमा को स्पर्श करते हैं? तो लगभग लगभग सभी ने चार जनपद, चार जनपद। और जो एक क्वेश्चन और आया था कि मलारी पश्चिमी धौली गंगा के नियर में है, मैं वहीं से बिलोंग करता हूँ। तो मलारी जो है ये पश्चिमी धौली गंगा के वहाँ पर है, तो ये इन्होंने बताया कि ये वहीं से वीडियो को देख रहे हैं। कुमाऊं मंडल के चार जिले गढ़वाल जनपद की सीमा को मिलते हैं, पिथौरागढ़, बागेश्वर, अल्मोड़ा, नैनीताल। तो लगभग लगभग सही उत्तर सभी ने दिया है। और उत्तराखंड ग्रामीण विकास संस्थान उधम सिंह नगर में है, रुद्रपुर में है। और अगर जब आप बीपीडीओ में हो जाएगा, वीडियो में हो जाएगा, तो तब यहाँ आपको जाने का जरूर मौका मिलेगा। और जो नैनीताल में है वहाँ भी आपकी ट्रेनिंग होती है। और लगभग लगभग सभी ने सही उत्तर दिया हुआ है। पश्चिमी धौली गंगा के वहाँ पर है मलारी। तो लगभग लगभग आज का जो प्रश्न है उसका सही जवाब भी आपको देना है। एक बार प्रश्न फिर से बता देता हूँ, किस जिला पंचायत को पंडित दीनदयाल उपाध्याय पंचायत सशक्तिकरण पुरस्कार से पुरस्कृत किया गया है? तो लगभग लगभग सभी ने सही उत्तर दिया है। और एक भुप्पी बिष्ट ये भी पूछ रहे हैं कि तुम्हारी वीडियो के चक्कर में रोज़ पेन ख़त्म हो जाती है, पेन ख़त्म हो जा रही है, कॉपी ख़त्म हो जा रही है, और जो तुम क्वेश्चन बताते हो ये आएंगे नहीं इस बात की गारंटी, तो तभी वीडियो बनानी है। इन क्वेश्चनों को लिखने में दो घंटे लग जाते हैं और ऊपर से किताब भी नहीं है, तो किताब भी नहीं है तो किताब आपके पास ज़रूर होनी चाहिए, जो कि मतलब आप लगभग कि आप तीन किताबें लगभग आपके पास होनी चाहिए। इससे आप पैंसठ से लेकर सत्तर के बीच में आप स्कोर कर सकते हैं। एक उत्तराखंड के लिए परीक्षा वाणी और हिंदी के लिए लूसेंट, बाकी जीके के लिए लूसेंट, पैंसठ से सत्तर आप कर सकते हैं, बाकी आपको इधर उधर से पढ़ना ही पड़ेगा। और बात रही कि वीडियो से क्वेश्चन आएंगे नहीं आएंगे, तो जो इस वीडियो को देखते हैं, जो मैं हर रोज़ सीरीज लाता हूँ, बहुत से जो जिनका भरोसा बना हुआ है, तो वो लोग, कई लोग ऐसे भी हैं जो जैसे फॉरेस्ट गार्ड का एग्ज़ाम निकाल चुके हैं या और एग्ज़ाम निकाल चुके हैं या जॉब में हैं, तो वो भी इस वीडियो को देखते हैं, उन्हें भी पता है कि किस लेवल के इसमें क्वेश्चन रहते हैं। तो दोस्तों आप लोग भी बताइएगा कि जो मैं हर रोज़ सीरीज लाता हूँ ये आपके लिए हेल्पफुल रहती है या नहीं, क्योंकि आप लोग खुद एग्जाम दे चुके हो, एक दो साल से पढ़ रहे हो, क्या आपको लगता है कि ये जो मैं क्वेश्चन आपके लिए लाता हूँ ये इंपॉर्टेंट है या नहीं, तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, क्योंकि आप लोग देखते हैं और क्योंकि आप इतने समय से जुड़े हुए हैं और हर रोज़ वीडियो आती है तो आपको भी लगता होगा कि क्वेश्चन हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, या फिर आप जो पुराने पेपर हैं उनको सॉल्व करिए भुप्पी बिष्ट जी, क्योंकि आपको पता चलेगा कि कितने क्वेश्चन आए हैं और आप सॉल्व भी कर ले जाएंगे। आपको करने हैं तो स्टडी फ्राई है साइट, आप वहाँ जा सकते हैं। और बाकी आपके पास बुक ज़रूर होनी चाहिए। और बाकी जो मेरी वीडियो रहती है, बात रही वो सिर्फ तीस मिनट यानी कि जो आधा घंटा है उससे कम की रहती है लगभग लगभग। तो बाकी आपके पास जितने बचे, बाकी दो घंटे लग जा रहे हैं तो चलो कोई ना, लेकिन बाकी जो आपके पास बाईस घंटे बचे उसमें सोना, बाकी जो आप इतने समय में आपके पास और चीज़ें भी होनी चाहिए, आप और चीज़ें भी कर सकते हैं। तो दोस्तों आज शुरू करते हैं आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को। पहला प्रश्न है, महादेवी वर्मा का प्रथम काव्य संकलन कौन सा है? बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन है। महादेवी वर्मा का प्रथम काव्य संकलन कौन सा है? निहार, रश्मि, नीरजा, सांधी गीत। तो सांधी गीत तो है नहीं, ये तो खैर उसे बोल रहा हूँ मैं। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, दीपशिखा यहाँ पर दिया हुआ है, क्योंकि वो निहार, रश्मि, नीरजा, सांधी गीत तो क्रम से है। तो पिछली बार एग्जाम में पूछा गया था तो इसलिए ये याद है, तो वही वहाँ से निकल भी रहा है। तो महादेवी वर्मा का जो प्रथम काव्य संकलन हो जाएगा वो हो जाएगा निहार। बाकी दीपशिखा उन्हीं क्या है, ये सभी उन्हीं की रचनाएं, तो ये आपको बिल्कुल याद रखनी है। महादेवी वर्मा का जन्म तीन से चार बार आया हुआ है। छब्बीस मार्च उन्नीस सौ सात को इनका जन्म हुआ था फर्रुखाबाद यूपी में, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। और आधुनिक युग की मीरा इनको कहा जाता है, आधुनिक युग की मीरा। और अतीत के चलचित्र, भक्तिन, स्मृति की रेखाएं, ये सब और इनकी रचनाएं हैं। ज्ञानपीठ मिला था उन्नीस सौ बयासी में। तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए। अगला है, दिए गए विकल्पों में से किलमिश का समानार्थी शब्द चुनिए, विषैला, पाप, भयंकर या फिर महाविष। तो किलमिश हो जाएगा, ये हो जाएगा पाप। तो ये आप बिल्कुल याद रखिएगा, किलमिश का जो समानार्थी है वो हो जाएगा पाप, क्योंकि इस तरह के एग्जाम ये यूपीएसआई में पूछा गया क्वेश्चन है, क्योंकि हमारे यहाँ एग्जाम जो हुआ था आपको पता है कि दो हज़ार पंद्रह में हुआ था, उसके बाद हुआ नहीं, फिर ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ होते नहीं है। तो यूपीएसआई में प्रश्न पूछा गया है, किलमिश का जो समानार्थी हो जाएगा पाप। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से शुद्ध वाक्य कौन सा है? इस तरह के क्वेश्चन अगर आप ऐसा एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो पांच पांच क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकते हैं, और बाकी और एग्जाम में एक क्वेश्चन जरूर आता है। शुद्ध वाक्य बताना है, बाकी तीन गलत होंगे। मैं आपका दर्शन करने आया हूँ, नहीं नहीं आपका नहीं, मैं आपके दर्शन करने आया हूँ। इस बात के कहने में किसी को संकोच न होगा, इस बात के कहने में ये भी कुछ सही नहीं लग रहा है। मैं अपनी बात के स्पष्टीकरण के लिए तैयार हूँ, ये सही लग रहा है। मैं अपनी बात के स्पष्टीकरण के लिए तैयार हूँ, तो ये हो जाएगा ज़्यादा सही। अगला देख लेते हैं, ऐसी एक आध बातें और देखने में आती हैं, तो एक एक आध बात है इस तरह का कुछ ये भी सही नहीं लग रहा है, तो ज़्यादा जो सटीक लग रहा है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मैं अपनी बात के स्पष्टीकरण के लिए तैयार हूँ। ये जो वाक्य हैं शुद्ध वाक्य, इन्हें आप रट नहीं सकते, बाकी आपको थोड़ा सा समझ करके कि कौन में क्या होगा थोड़ा सा समझ करके आप कर सकते हैं, क्योंकि ये इन्हें आप रट नहीं सकते क्योंकि एग्जाम में आते भी नहीं इस तरह के। वो आपके लिए ज़रूरी है कि आप समझ के आधार पर, बाकी प्रैक्टिस होनी चाहिए। जैसे यही प्रश्न है, आप कैसे भी करके उत्तर पर पहुंच जाइए, बस आपका काम हो जाएगा।
अगला है, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा तत्सम शब्द है? श्रृंगार, श्रृंगार पटार। तो श्रृंगार जो शुद्ध दिख रहा है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। बाकी ये वर्तनी में आता है तो ये भी आपके लिए महत्वपूर्ण है। श्रृंगार इस तरह से लिखा जाता है, वर्तनी में भी आता है, तो ये बिल्कुल आप याद रखिएगा, तत्सम शब्द है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या गंगा का पर्यायवाची नहीं है? गंगा का पर्यायवाची कौन सा इसमें से नहीं है? भागीरथी, सुरसरिता और मंदाकिनी, तो ये तो है गंगा की पर्यायवाची। बाकी कालंदी ये हो जाएगा यमुना का पर्यायवाची। तो कालंदी यमुना का पर्यायवाची है, है और बाकी मंदाकिनी और भागीरथी, सुरसरिता, देवनदी, देवपगा ये सब गंगा के पर्यायवाची हैं और ये कालंदी यमुना का पर्यायवाची है। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है वे अविकारी शब्द, और ये भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इसे अगर आपको अगर नए हैं, पहली बार देख रहे हैं, तो अगर आपको नहीं आता तो इस क्वेश्चन को आप जरूर से याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अभी आप देखेंगे तो आप भूल जाएंगे, इसे लिखना आपके लिए ज़्यादा बेहतर रहेगा। पीडीएफ के लिए दोस्तों आप टेलीग्राम ग्रुप पर जुड़ सकते हैं, मैं पीडीएफ वहाँ पर आपको मिल जाएगी। वे अविकारी शब्द जो दो शब्दों, वाक्यों अथवा वाक्य खंडों को जोड़ते हैं कहलाते हैं। संबंध बोधक, क्रिया विशेषण, विस्मयादि बोधक, समुच्चय बोधक। तो जिन्होंने संबंध बोधक किया बिल्कुल गलत है, इसका सही उत्तर है समुच्चय बोधक। तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, शायद पहले भी मैंने किसी दिन आपको बताया था इस बारे में। तो ये वे अविकारी शब्द जो दो शब्दों, वाक्यों अथवा वाक्य खंडों को जोड़ते हैं वो कहलाते हैं समुच्चय बोधक शब्द। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना चाहिए। और जैसे बीच में जोड़ने का काम कर रहा और, तो, तो इस तरह से जैसे पिछली बार आया था कि वे रिश्ता बनाते थे तो तोड़ते नहीं थे, इसमें तो क्या है, तो, तो ये समुच्चय बोधक शब्द है। इस तरह से पिछली बार जो कनिष्ठ सहायक का एग्जाम हुआ था हाईकोर्ट क्लर्क का, उसमें एग्जाम में प्रश्न आया हुआ था। अगला क्वेश्चन है आसान, आसन बैराज, आसन बैराज बिहार का संबंध है, तो ये आपको बताना है। हाथी से, काले भालू से, चिड़िया से या फिर तेंदुआ से। अब ऑप्शन भी गजब के हैं यहाँ पर। तो आसन बैराज का जो संबंध हो जाएगा ये हो जाएगा चिड़िया से। तो ऑप्शन नंबर डी में है आसन बैराज, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। आसन बैराज तो है कहाँ, देहरादून में है और चिड़िया से संबंधित है। और आसन एक नदी भी है, जो कि जो आसन नदी है वो यमुना की सहायक है, वो भी दून में ही है, तो ये भी आपको बिल्कुल याद रखना है। और जो आसन वेटलैंड संरक्षण है इसका जो क्षेत्रफल है वो है चार सौ चौवालीस दशमलव चालीस के आसपास वर्ग किलोमीटर इतना है। तो चार सौ चौवालीस याद रखिए, बाकी चालीस है तो ये भी आप समझ ही जाएंगे ऑप्शन में जिस तरह से रहेगा। और इसे जो हमारे राज्य का जो आसन संरक्षण है इसको रामसर साइट में जो है शामिल किया गया था दो हज़ार बीस में, और ये हमारे राज्य का पहला रामसर स्थल है। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है आसन को, ये भी एग्जाम में बन सकता है। इसका सही उत्तर हो जाएगा आसन बैराज बिहार का संबंध है तो चिड़िया, ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन है भागीरथी घाटी में राजमा और आलू की खेती करने का श्रेय किसको दिया जाता है? राम ब्रह्मचारी को, महाराजा सुदर्शन शाह को, बिल्सन को या फिर हेनरी, अब हेनरी के आगे कुछ नहीं, हेनरी रैमजे। तो इसका उत्तर हो जाएगा बिल्सन को, ऑप्शन नंबर ए। अच्छा क्वेश्चन है, आगे भी आ सकता है प्रश्न में, यहाँ पर भी आया हुआ है। भागीरथी घाटी उत्तरकाशी में और ये हरसिल क्षेत्र में है हरसिल में। अगर कई बार आता है कि हरसिल में किसने किया था, तो हरसिल में ये फ्रेडरिक विल्सन ने, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना। और हरसिल में ही बासपा घाटी भी है और फ्रेडरिक विल्सन ने यहीं ये किया था आलू की खेती और जो है कि राजमा की खेती ये किसने की थी, विल्सन ने। और विल्सन इतना जुड़ गया था कि पहाड़ से उसने उत्तरकाशी से, जो उत्तरकाशी का मुखवा गांव है वहीं से इसने शादी भी की थी विल्सन ने, यहीं अपना घर परिवार बसाया था इसने। तो विल्सन, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। पर ये तो खैर एग्जाम में आएगा नहीं आएगा, पर वैसे याद रखिए। अगला क्वेश्चन है, किसान रत्न सम्मान योजना कब प्रारंभ हुई थी? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 2010, 15, 12 या फिर 17। तो किसानों को सम्मान देने के लिए, किसानों को प्रोत्साहन करने के लिए, तो ये जो किसान रत्न सम्मान योजना है ये 2010 में शुरू की गई थी। तो एग्जाम में बन सकता है प्रश्न, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इससे चार क्वेश्चन आपको जरूर मिलेंगे वरना तीन तो अभी मिल जाएंगे। उत्तराखंड के अल्मोड़ा जिले में चांदी पाई जाती है, बिल्कुल पाई जाती है, बिल्कुल याद रखें। उत्तराखंड की जनपद में चांदी पाई जाती है, चमोली, अल्मोड़ा, इस तरह से और ऑप्शन बनेंगे, देहरादून। तब एक नंबर के लिए तो ये अल्मोड़ा, तो ये बिल्कुल सही बात है, पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है। टिहरी जिले में यूरेनियम की उपलब्धता के संकेत मिले, एकमात्र जिला जहां यूरेनियम के संकेत मिले हैं, तो ये भी किस जिले में यूरेनियम की उपलब्धता के संकेत मिले हैं, टिहरी, अल्मोड़ा, इस तरह से और जो ऑप्शन रहेंगे, तो तब ये भी हो जाएगा सही, टिहरी ये भी सही है। और रुद्रप्रयाग के ऊखीमठ एवं कांधेरा एस्बेस्टस के लिए प्रसिद्ध है, तो ये भी बिल्कुल सही है। बाकी जो ऑप्शन बाकी सत्य नहीं है तो तीन तो सही हो गया, बाकी अपने आप ऑप्शन नंबर डी गलत हो गया। पिथौरागढ़ में स्टेटाइट की प्रचुर मात्रा विद्यमान है, तो यही हो जाएगा गलत। बाकी तीन याद रखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अल्मोड़ा में चांदी, टिहरी में अल्मोड़ा चांदी, यूरेनियम टिहरी, रुद्रप्रयाग जो ऊखीमठ है कांधेरा एस्बेस्टस, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना होगा। अगला क्वेश्चन है, हिंदुस्तान मशीन टूल्स HMT का कारखाना स्थित है। महिला सब इंस्पेक्टर 2016 में आया हुआ प्रश्न है, पर ये HMT तो अब बंद हो गई है और फिर भी पूछा गया था एग्जाम में। रामगढ़ और झिरौली, मुक्तेश्वर, रानीबाग। तो इसमें जैसे कि टफ इसलिए मान सकते हैं क्योंकि बाकी आपने तो खैर पढ़ा है, बाकी जैसे कि इसमें कोई जनपद दिया हुआ नहीं है, तो रानीबाग में है, रानीबाग में तो ये हो जाएगा HMT कारखाना रानीबाग में है, हिंदुस्तान मशीन टूल्स, तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन है, पवन हंस कंपनी द्वारा केदारनाथ के लिए हेलीकॉप्टर सेवा कब प्रारंभ की गई? 2003, 5, 9 या फिर 7। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में आ सकता है। पवन हंस कंपनी या फिर किस कंपनी ने केदारनाथ के लिए हेलीकॉप्टर सेवा शुरू की? तो पवन हंस कंपनी ने। और कब? 2003 में, 16 मई 2003 पूरी डेट है ये, 16 मई 2003 को सर्वप्रथम यानी कि पहली बार ये केदारनाथ के लिए, जो हमारा केदारनाथ धाम है, तो यहाँ के लिए हेलीकॉप्टर सेवा शुरू की गई थी। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड राज्य में सर्वाधिक ग्राम है पौड़ी, अल्मोड़ा और पिथौरागढ़ या फिर बागेश्वर। तो सर्वाधिक ग्राम जो है ये पौड़ी में ही है, ब्लॉक भी पौड़ी में ही है, और तो ये आपको बिल्कुल याद रखना, तो सर्वाधिक ग्राम है ये पौड़ी में ही है, तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। ब्लॉक भी पौड़ी में ही है और सर्वाधिक जो वीडियो की पोस्ट आई है वो भी पौड़ी में ही है, तो ये खैर ये तो आपको एग्जाम में याद नहीं रखना है, पर ये जरूर याद रखना है कि सर्वाधिक ग्राम है और विकास खंड है। सर्वाधिक जैसे सीमा को छूता है, सात जनपदों को के साथ सीमा लगती पौड़ी की, तो ये भी पौड़ी है। अगला क्वेश्चन है, गढ़वाल का हातिम ताई कहा जाता है। बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन है, गढ़वाल का हातिम ताई कहा जाता है कुंवर सिंह नेगी, गोविंद सिंह रावत, कृपाल सिंह या फिर अशोक जना भटसर। तो गढ़वाल का हातिम ताई कहा जाता है कुंवर सिंह नेगी को, ब्रेल लिपि के लिए भी जाने जाते थे कुंवर सिंह नेगी, गढ़वाल का हातिम ताई, तो बिल्कुल याद रखेगा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, ये भी आपको, ये भी बहुत ज़्यादा लगभग लगभग दो तीन बार ये भी पूछा गया है। नैनीताल में सबसे बड़ा भूस्खलन हुआ था, आपने इसे थंबनेल में भी देखा होगा और काफ़ी अच्छा लग रहा होगा थंबनेल में देखने पर। तो ये प्रश्न एग्जाम में आया हुआ था और इसमें दोस्तों लगभग कि डेढ़ सौ से ज़्यादा है कितने लोग मतलब जिंदा दफन हो गए थे इस भूस्खलन में, और एग्जाम में आता है कब की बात है ये आपको यहाँ पर बताना है। तो नैनीताल में जो सबसे बड़ा भूस्खलन अठारह सितंबर अठारह सौ अस्सी, अठारह सौ अस्सी मिले तो ऑप्शन में बिल्कुल सही है, फिर सन मिलेंगे जैसे अठारह सौ बयानबे, बयासी और इस तरह से। बाकी आपको पूरी डेट याद रखनी, सीधे सीधे डेट ही इसकी एग्जाम में आती है। अठारह सितंबर अठारह सौ अस्सी को नैनीताल में सबसे बड़ा भूस्खलन, सीधे सीधे आपको डेट के साथ याद रखनी है, सीधे सीधे एग्जाम में आता है और बहुत लोग इसमें कि मतलब जिंदा ही इसमें दफन हो गए थे। तो ये अठारह सितंबर अठारह सौ अस्सी को ये एग्जाम में आता है, तो इसको ये आपको बिल्कुल याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, उत्तरा सॉरी क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तराखंड का दूसरा बड़ा जनपद कौन सा है? नैनीताल और पिथौरागढ़, देहरादून, उत्तरकाशी। तो इसमें से करेंगे हम उत्तरकाशी को, पहला ऑप्शन के हिसाब से चमोली ही जाएगा, बाकी दूसरा उत्तरकाशी, फिर पिथौरागढ़ आएगा, तो इस तरह से फिर पौड़ी, नैनीताल, इस तरह से, तो ये हो जाएगा उत्तरकाशी। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही। क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा उत्तरकाशी अस्सी सोलह, अस्सी तीस, चमोली, फिर ऐसा पिथौरागढ़ सत्तर नब्बे, इस तरह से। अगर कुमाऊं का जो बात करें कि कुमाऊं जनपद का नहीं, कुमाऊं का सबसे बड़ा जिला तो पिथौरागढ़ होगा, क्योंकि क्षेत्रफल बहुत ज़्यादा है, सत्तर नब्बे है, सत्तर नब्बे पिथौरागढ़, तो इसका क्षेत्र हो जाएगा उत्तरकाशी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य में तांबा खनिज का सबसे बड़ा भंडार है? आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, राजस्थान। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा राजस्थान, राजस्थान हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि आपने जो खेतड़ी है उसके बारे में भी जरूर पढ़ा होगा, खेतड़ी में तांबा, ऑप्शन नंबर डी। अगला है, एक बाइट में होते हैं आठ बिट, सोलह बिट, बत्तीस बिट या फिर चौंसठ बिट। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा एक बाइट में जो होते हैं आठ बिट होते हैं, और सीधे सीधे एग्जाम में आता है प्रश्न ये, एक बाइट में जो होते हैं आठ बिट होते हैं, तो आपको बिल्कुल बिल्कुल याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सबसे बड़ा द्वीप है? Borneo, Madagascar, New Guinea, Sumatra. अब आपने जो सबसे बड़ा द्वीप है वो जैसे ग्रीनलैंड पढ़ा था, खैर ये भी आया एग्जाम में बहुत बार, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन में है नहीं, तब आपको जो दूसरा है वो याद रखना है। तो सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो ऑप्शन के हिसाब से हम न्यू गिनी की तरफ जाएंगे, और जो ये मेडागास्कर है ये हिंद महासागर में है, हिंद महासागर में ये सबसे बड़ा द्वीप है मेडागास्कर। बाकी जो यहाँ पर सबसे बड़ा द्वीप हो जाएगा ऑप्शन के हिसाब से न्यू गिनी की तरफ हम जाएंगे, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही।
अगला क्वेश्चन है, भारत में नियोजित विकास का विरोध किसने किया था? अच्छा क्वेश्चन है, बड़े बड़े एग्जाम में प्रश्न आता है। महात्मा गांधी, इंदिरा गांधी, जे एल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू या फिर राजीव गांधी। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा, बाकी राजीव गांधी समर्थक, तो ये सब इनमें से सही उत्तर जो हो जाएगा option number A, Mahatma Gandhi. Bharat में नियोजित विकास का विरोध इन्होंने किया था, तो Mahatma Gandhi option number A हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही। तो सीधे सीधे आपको बिल्कुल याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको भरना रहेगा, जैसे पिचासीवा, छियासीवा, सतासीवा, कौन सा संविधान संशोधन था जो कि हुआ था 2002 में, और भारत में सभी बच्चों के लिए मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा की व्यवस्था की गई। तो बहुत बार एग्जाम में आता है, चाहे एलटी का एग्जाम हो या कोई और एग्जाम हो, हर जगह ये प्रश्न आता है। तो ये छियासीवा है, छियासीवा संविधान संशोधन के द्वारा 2002 में सभी बच्चों के लिए मुफ्त अनिवार्य शिक्षा की व्यवस्था की गई। जैसे वर्तमान में ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं, तो ग्यारह मौलिक कर्तव्य इसी छियासी संविधान में किया जोड़ा गया था। अगला क्वेश्चन है, और ये भी आपको मुंहजबानी बिल्कुल याद होना चाहिए, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना कब की गई थी? बिल्कुल अच्छा क्वेश्चन है, सीधे सीधे आपको एग्जाम में ये देखने को मिलता है बहुत बार, उन्नीस सौ बयानबे में, इक्यानबे में, तिरानबे या फिर चौरानबे में। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग, ये जो इसका गठन किया गया था, स्थापना की गई थी उन्नीस सौ तिरानबे में। उन्नीस सौ तिरानबे में नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग उन्नीस सौ तिरानबे में। डेट आएगी तो बारह अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानबे, क्योंकि ये तो बहुत बार आता है कि सन तो बहुत बार आता है पर डेट अभी तक नहीं आई। तो बारह अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानबे को इसकी स्थापना हुई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है वो है नई दिल्ली में। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना। और इसने जो पच्चीस वर्ष अपने पूरे किए थे, ये कब किए थे, तो आप पच्चीस में से जोड़ लीजिएगा दो हज़ार अठारह में, क्योंकि राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ने कब अपने पच्चीस वर्ष पूरे किए, यानी कि जब रजत जयंती मनाते हैं ना पच्चीस वर्ष पर, तो इस तरह से भी एग्जाम में आ सकता है कि राष्ट्रीय मानवाधिकार ने आयोग ने अपने कब पच्चीस वर्ष पूरे किए, दो हज़ार सत्रह, अठारह, उन्नीस या सोलह, मतलब इस तरह से भी ऑप्शन बने, तब दो हज़ार अठारह में। खैर आप निकाल लेंगे, जोड़ लेंगे, खैर इतना तो है नहीं इसमें कुछ, पर उन्नीस सौ तिरानबे आपको याद होना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, मुगल सम्राट औरंगजेब कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? औरंगजेब की मृत्यु ये एग्जाम में आता है, पिछली बार आया था सत्रह सौ सात में मृत्यु हुई थी, तो औरंगजेब से भी पहले तक भी एग्जाम में प्रश्न आए हैं। मुगल सम्राट औरंगजेब कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? सितार, पखावज, वीणा, इनमें से कोई नहीं। तो ये बजाते थे वीणा, और अकबर जो बजाते थे वो नगाड़ा, अकबर नगाड़ा, और ये औरंगजेब जो बजाते थे ये वीणा। अगला क्वेश्चन है, अब यहाँ से उत्तराखंड आने वाली है, तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा। अगर आप चैनल पर नए हैं, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और जाते जाते वीडियो को एक शेयर भी जरूर करिएगा। अगला क्वेश्चन है, सती प्रथा का पहला उल्लेख कहाँ से मिलता है? तो ये आपको बताना है, भीतरी स्तंभ अभिलेख, भीतर गांव अभिलेख, बिलसत स्तंभ अभिलेख या फिर एरण अभिलेख से। तो सती प्रथा का जो पहला उल्लेख मिलता है तो एरण अभिलेख, और ये एमपी में है, मध्य प्रदेश में। तो सती प्रथा का पहला उल्लेख यहाँ से मिलता है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही।
अगला क्वेश्चन है, आज तो आपको कमेंट जो करंट अफेयर का क्वेश्चन वो आपको बताना ही है, बाकी ये भी आपका करंट अफेयर का क्वेश्चन है। चौदह अप्रैल 2020 को या फिर अप्रैल 2020 को, यानी चौदह अप्रैल पूरी डेट तो यहाँ पर दी हुई, तो आप याद कर लीजिएगा, को जानवरों के लिए क्वारंटीन सेंटर बनाने वाला देश का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो ये एग्जाम में जरूर बनेगा। जिम कार्बेट, वाल्मीकि बिहार में है, जैसे काजीरंगा असम में है, सिमलीपाल उड़ीसा में है। फॉरेस्ट गार्डन पूछा गया कि सिमलीपाल जीवमंडल नीचे कहाँ स्थित है, तो उड़ीसा। ऑप्शन भी देखिए यहाँ पर, तो एक नंबर से इस तरह से एक नंबर इस तरह से मिल जाता है। काजीरंगा असम में कई बार, वाल्मीकि बिहार, जिम कार्बेट तो खैर आपको बताने की जरूरत है नहीं। तो इसका क्षेत्र हो जाएगा जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान उत्तराखंड, तो ऑप्शन नंबर ए करेंगे हम बिल्कुल सही, क्योंकि कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान में ही ये जानवरों के लिए पहला क्वारंटीन सेंटर ये बनाया गया था, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा हमारा बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड की सबसे पुरानी सूती वस्त्र मिल कहाँ स्थित है? तो ये भी एग्जाम में आया हुआ प्रश्न है। नैनीताल, दून हो गया देहरादून, काशीपुर, उधम सिंह नगर, अल्मोड़ा। तो सबसे जो पुरानी सूती वस्त्र मिल हो जाएगी ये काशीपुर में, उधम सिंह नगर में। और अंग्रेजों ने अपनी जो पहली फैक्ट्री लगाई थी उत्तराखंड में, वो भी काशीपुर में ही लगाई थी। जैसे और जगह आता है कि प्रश्न भारत में कहाँ लगाई फैक्ट्री, पुर्तगालियों ने कहाँ लगाई, तो उत्तराखंड में भी काशीपुर में ही लगाई थी अपनी फैक्ट्री अंग्रेजों ने। अगला क्वेश्चन है, कफनी ग्लेशियर कहाँ स्थित है? कफनी ग्लेशियर कहाँ स्थित है? पिथौरागढ़, चंपावत, उत्तरकाशी, बागेश्वर। तो बागेश्वर में हो जाएगा कफनी ग्लेशियर। और कफनी ग्लेशियर के अलावा बागेश्वर में जैसे बात करें तो सुखराम ग्लेशियर है, और ये भी बागेश्वर में ही है। मैकतोली, ये भी बागेश्वर में ही है, ये भी आ सकता है कि मैकतोली कहाँ स्थित है। और सुंदर ढूंगी जो ग्लेशियर वो भी वहीं स्थित है। और पिंडारी ग्लेशियर, खैर ये तो तीन जनपदों में है, जैसे कि तीन जनपद कौन से, जैसे सीमा जैसे लगती है, एक तो ये हो गया बागेश्वर, फिर पिथौरागढ़, फिर चमोली, तो तीन जनपदों में फैला, जैसे पिंडारी बागेश्वर में भी है। और कफनी हो जाएगा ये बागेश्वर, ऑप्शन नंबर बी हमारा बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है, उत्तरकाशी में हिमालय संग्रहालय स्थापित किया गया। बहुत बार ये बना है प्रश्न एग्जाम में, हिमालय संग्रहालय स्थापित किया गया उत्तरकाशी में पंद्रह नवंबर उन्नीस सौ छियासठ, चौदह नवंबर उन्नीस सौ छियासठ, बीस नवंबर उन्नीस सौ चौंसठ या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जब नीम की स्थापना की गई थी तभी ये भी स्थापित किया गया था। तो नीम आपको याद आ गया होगा, नेहरू पर्वतारोहण जो संस्थान है उसकी स्थापना। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा चौदह नवंबर उन्नीस सौ पैंसठ को, ऑप्शन नंबर ए। कहाँ स्थित है? उत्तरकाशी में। और एग्जाम में सीधे सीधे प्रश्न आता है, बहुत बार आया हुआ प्रश्न है जो नीम की नीम हुआ है और ये हिमालय संग्रहालय, तो यहाँ से प्रश्न आता है। अगला क्वेश्चन है, कौन सा प्रेम गीत है? कौन सा प्रेम गीत है या लव सॉन्ग आपको बताना है कौन सा है इनमें से? चौफला, लामड़, बाजूबंद, सभी। तो इसमें से चौफला भी है ही, लामड़ भी है ही, बाजूबंद भी, तो सभी हो जाएंगे ऑप्शन नंबर डी। सभी ये प्रेम जो गीत है ये सभी हैं। अगला क्वेश्चन, यमुनोत्री मंदिर के प्रांगण में स्थित विशाल स्तंभ शिला, विशाल शिला स्तंभ है कौन सा? दिव्य शिला, तप्तशिला, पुष्पशिला, देवी शिला। तो ये दिव्य शिला है, केदारनाथ के पास भी है, यहाँ भी स्थित है। तो दिव्य शिला हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल सही। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है, यमुनोत्री मंदिर में जो है दिव्य शिला। तो दोस्तों ये थे आज के हमारे तीस क्वेश्चन। स्कोर कितना रहा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक लाइक जरूर कर दीजिए और जाते जाते वीडियो को शेयर भी जरूर करेगा। बाकी मिलेंगे कल को एक धमाकेदार वीडियो में। तो thank you friend, thank you so much, अपना ध्यान रखिएगा।